हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले तीन इंपॉर्टेंट वीडियोस, तीनों वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, आप चाहो तो इन तीनों वीडियोस को भी स्टडी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे तीन धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। देखा गया तो इन तीनों के ऊपर अलग-अलग वीडियो भी यहाँ पे बन सकता है, बट और भी बहुत सारी खबरें देखने को मिल रही है, तो एक ही वीडियो में मैंने सारी चीज़ों को यहाँ पे कंपाइल करके आपके सामने रखा है। सो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहली खबर किससे रिलेटेड है? Vodafone Idea. वैसे तो देखा गया तो हम पेनी स्टॉक को इतना ज़्यादा ट्रैक नहीं करते यहाँ पे, बट स्टिल बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का ये भी एक फेवरेट स्टॉक है। आप शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी जाके देख सकते हो कि कैसे पब्लिक ज़्यादा हम लोग को इस स्टॉक को खरीदते हुए देखने को मिली है। सो Vodafone Idea का सर्वाइवल आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि हाँ, सरकार ने यहाँ पे इसको तो बचाया तो ज़रूर है, मतलब एग्जिस्टेंस तो है, बट डियोपॉली ही चल रहा है। एयरटेल एंड जियो ही यहाँ पे अच्छा खासा बिजनेस कर रहे हैं, वोडाफोन तो अपने सर्वाइवल के लिए फाइट कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों को पता होगा कि Vodafone Idea यहाँ पे, अ, जो कन्वर्टेबल, ऑप्शनल कन्वर्टेबल डिबेंचर्स थे वो उन्होंने यहाँ पे क्या किए थे, इशू यहाँ पे किए थे। एंड इसी से रिलेटेड अभी हम लोग को ऑफिशियल खबर आते हुए देखने को मिली है। क्या है ऑफिशियल खबर? Share holders approval for rupees one thousand six hundred crore, OCD मतलब optional convertible debenture issue to the ATC. Telecom से रिलेटेड हम लोग बात करें, लैप्स हो चुका है दोस्तों। वाई लैप्स हो चुका है? Because in absence of government response, ये Vodafone Idea ने ऑफिशियली बोल दिया है। इसका अर्थ क्या है? तो दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है कि सरकार ने यहाँ पे Vodafone Idea को बोला था, क्या बोला था कि आपका तो कर्जा है हमारे ऊपर, हम आपको टाइम दे सकते हैं। एंड एक बीच में खबर भी सामने आई थी कि सरकार यहाँ पे क्या करने वाली थी कि उनका जो कर्जा है, लोन है, उसको यहाँ पे डेप्ट को कन्वर्ट करने वाली थी इक्विटी में। यस, आपको अभी याद आया होगा। तो दोस्तों वो अभी तक उन्होंने तो किया नहीं, एंड इसके चलते दोस्तों यहाँ पे इंतज़ार करना पड़ा, इंतज़ार करना पड़ा एंड इंतज़ार ही करते बैठ गए। एंड ये जो इशू यहाँ पे आया था वो भी लैप्स होते हुए देखने को मिला। अभी इस इशू का इसके लैप्स के साथ क्या संबंध? तो दोस्तों ये जो इशू यहाँ पे आया था ऑप्शनल कन्वर्टेबल डिबेंचर का, इसमें ये एक कंडीशन भी था, वन ऑफ द कंडीशन था, कौन सा? गवर्नमेंट का अप्रूवल वाला। आप चेक कर सकते हो, the OCD issue for ATC was subject to certain conditions which also including the approval of the government. तो फिलहाल तो गवर्नमेंट से के और से कोई ऐसा, अ, अप्रूवल तो हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला, ना तो उन्होंने बोला कि हम लोग हमारी डेप्ट को इक्विटी में तब्दील कर रहे हैं। तो यहाँ पे वोडाफोन का हम लोग को टाइम वेस्ट होते हुए देखने को मिल रहा है। आप सभी लोगों को मैं बहुत बार बता चुका हूँ, क्लियर कट बता चुका हूँ कि अगर सरकार अपने कर्जे को, डेप्ट को अगर इक्विटी में तब्दील नहीं करती है तो Vodafone Idea तो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो चुका है, ऑफिशियली ख़त्म हो जाएगा।
राइट। सो ये चीज़ें हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिली है। तो ज़रूर मैं कह सकता हूँ Vodafone Idea के जो हालत है वो दिन ब दिन नाजुक होती हुई जा रही है, क्योंकि सरकार भी यहाँ पे मतलब ऐसे कंपनी में पैसा डालना, मतलब एक जगह पे सरकार अपनी जो प्रॉपर्टीज़ है, अपने जो शेयर्स है, अच्छे अच्छे कंपनी से निकलती जा रही है डाइवेस्टमेंट करके, और ऐसे ऐसे कंपनीज जहाँ पे वो कंपनियां डूब रही है वहाँ पे सरकार शेयर्स अगर खरीदेगी तो हंगामा तो होने वाली बात बनेगी ही बनेगी। तो देखना पड़ेगा अभी सरकार यहाँ पे क्या करती है इससे रिलेटेड। अभी तक तो उन्होंने कन्वर्ट नहीं किया अपने डेप्ट को इक्विटी में, बट अगर करते तो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली उनको इसका सामना भी करना यहाँ पे पड़ सकता है। नो डाउट कि यहाँ पे डियोपॉली क्रिएट नहीं होना चाहिए, इसलिए सरकार इसकी कोशिश ज़रूर करेगा। बट बाकी भी जो चीज़ें सरकार ने की है, मतलब जैसे मैंने आपको बोला कि अच्छे अच्छे कंपनीज को वो बेचते जा रहे हैं, तो फिर वो क्यों बेच रहे हैं, तो ये एक सवाल उनके ऊपर यहाँ पे आ सकता है, बर्डन आ सकता है। बट इसके चलते Vodafone Idea का जो अस्तित्व है वो हम लोग को धीमे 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 करके ख़त्म ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगेन कहना चाहूँगा, इसमें अगर कोई लर्निंग के लिए जाएगा ठीक है, सौ दो सौ रुपया सीखने के लिए, बट अगर कोई अर्निंग के लिए जाएगा, बहुत बड़ा पैसा लगाएगा, तो उसको तो प्योर लक के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा कि हे भगवान कभी तो ऐसी खबर सामने आ जाए कि सरकार अपने डेप्ट को इक्विटी में तब्दील करे। एंड अगर ऐसा हुआ या फिर कोई बड़े इन्वेस्टर ने इसमें पैसा डालने की बात की, जो कि कोई करने वाला तो है नहीं, डूबते हुए जहाज में कौन पैसा लगाना चाहेगा यहाँ पे, राइट। पर अगर मान लो ऐसा अगर हो गया कभी, तो फिर जाके आपको उम्मीद है कि थोड़ा एक स्पाइक आ जाएगा एंड इसके चलते आपको रिटर्न्स मिल सकते हैं। अगर आपको ऐसे लक के ऊपर चलना है then go for it with big investment, but ये प्योर स्टुपिडिटी है, मैं ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे बोल चुका हूँ। सो Vodafone Idea से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि शिप और भी ज़्यादा सिंक होती ही जा रही है, होती ही जा रही है एंड होती ही जा रही है। ठीक है, नेक्स्ट अभी हम लोग आ जाते हैं दोस्तों धमाकेदार खबर के ऊपर, Nifty 50। यस दोस्तों, Nifty 50 की रीबैलेंसिंग होती है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, साल में दो बार होता है। हाँ, कोविड के चलते थोड़ा सा डिले हुआ था एक आध बार साल, ये चल जाता है। सो दो बार रीबैलेंसिंग होते हुए देखने को मिल जाती है, मतलब कोई तो एक शेयर ऐसा रहेगा जो Nifty से निकाला जाएगा एंड उसके बदले दूसरा शेयर लाया जाएगा। कभी-कभी हम लोगों ने देखा है कि दो दो शेयर्स निकल जाते हैं और दो दो शेयर एंटर कर लेते हैं। सो दोस्तों Nifty 50 की रीबैलेंसिंग की चर्चा जोर पकड़ते हुए देखने को मिल रही है। एंड इस वक्त अगर देखा गया, देखिए एक स्टॉक पक्का है, हर किसी को पता है कि वो बाहर जाने वाला है। कौन सा स्टॉक? तो दोस्तों उस स्टॉक का नाम है H D F C. Yes, oh my god, H D F C ने क्या गड़बड़ किया? अरे कुछ गड़बड़ नहीं किया, मर्जर होने वाला है ना, आपको पता है एच डी एफ सी अभी कट होके किस में मर्ज होगा? H D F C bank. तो केवल H D F C bank ही रहेगा, तो एच डी एफ सी तो खाली हो जाएगा। सो उसकी जगह खाली होगी तो किसी को तो यहाँ पे लाना पड़ेगा। तो कौन सा बेस्ट स्टॉक है उससे रिलेटेड चर्चा यहाँ पे चल रही। तो दोस्तों फिलहाल आप देख सकते हो Tata stock can replace H D F C in a Nifty after the merger with H D F C bank in 2023। So जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि ये जो रीबैलेंसिंग यहाँ पे होगा तो एच डी एफ सी तो बाहर जाएगा, तो उसके बदले टाटा स्टॉक का नाम सबसे ज़्यादा फेवरेट देखा जा रहा है। अभी होगा नहीं होगा नोबडी नोज। फिलहाल देखा गया तो इस रेस में एच डी एफ सी बाहर निकलने के बाद चार स्टॉक्स बताए जा रहे हैं जो कि इसके नॉमिनेशंस में देखने को मिल रहे हैं। अभी अवार्ड कौन जीतेगा, बाजी कौन मारेगा, वो देखना पड़ेगा। अभी आप सडनली बोलोगे कि सर बाकी तीन कौन से हैं, तो वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। बट टाटा की जो बात हो रही है दोस्तों, उसमें टाटा पावर का नाम सबसे सामने आ रहा है। Tata power is among four stocks that can replace यहाँ पे जो एच डी एफ सी है उसके हिसाब से, एंड Nifty 50 में वो एंटर यहाँ पे कर सकता है। अभी बाकी तीन कौन से बचे तो चलिए उसके ऊपर भी आ जाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बाकी तीन में से Pidilite industry, then L N T Infotech हुआ करता था सिर्फ, अभी L N T Infotech and Mindtree ये भी हम लोग को जुड़ते हुए देखने को मिला है, मतलब एल टी आई एम मैं इसको ऐसा ही बोलना चाहूँगा। एंड तीसरा स्टॉक है दोस्तों अंबुजा सीमेंट, मतलब ये चार स्टॉक है, Tata power, Ambuja cement, L T I M and Pidilite. Pidilite देखा गया तो कब से उसका नाम सामने यहाँ पे आ ही रहा था, आ ही रहा था, बट अभी तक तो वो ऐड हुआ नहीं है। ये Nifty 50 का नुकसान है, पिडिलाइट का कोई नुकसान नहीं है। सो ये चार स्टॉक्स दोस्तों बताए जा रहे हैं। एच डी एफ सी तो बाहर जाने वाले बच्चे बच्चे को यहाँ पे पता है, बट आएगा कौन? तो आप भी ज़रूर अपनी राय कमेंट सेक्शन में रख लेना कि आपको क्या लगता है इन चार में से कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि Nifty में यहाँ पे जुड़ सकता है। एंड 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 ये कोई गारंटी नहीं कि यही चार नॉमिनेशन है, कोई भी बीच में सडनली भी अपीयर यहाँ पे हो सकता है। बट यहाँ पे देखा गया इन चार में से L N T Infotech and Mindtree, इसको आप कट कर लो। क्यों कट कर लो? क्योंकि इसका एडजस्टमेंट अभी अभी होते हुए देखने को मिला है, ये शायद से अभी ऐड नहीं होगा, ये भविष्य में ऐड हो सकता है, बट फिलहाल इसके ऐड होने के चांसेस बहुत ही कम है। ये फिलहाल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो देखा गया तो रेस यहाँ पे इन तीनों में ही है, Tata power, Ambuja cement and Pidilite. अभी देखा गया ना तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि अंबुजा सीमेंट भी नहीं आना चाहिए। ये सीमेंट वाले जो स्टॉक्स रहते हैं ना, ये ऐड अगर हो जाएंगे ना तो मतलब ये बहुत ही स्लो चलते हैं। हाँ, नो डाउट अभी अंबुजा सीमेंट मतलब वो कंपनी नहीं रही, अभी ये अदानी की ही कंपनी है, बट फिर भी अगर टाटा पावर या फिर पिडिलाइट इसमें से कोई भी ऐड हो गया ना तो मुझे पर्सनली खुशी हो जाएगी, राइट। ये मैंने पर्सनल बात यहाँ पे कह दी। तो देख लेते हैं भविष्य में यहाँ पे कौन सा स्टॉक है जो कि यहाँ पे एच डी एफ सी को रिप्लेस करके अपनी जगह Nifty 50 में बनाता है। अभी वीडियो के शुरुआत में मैंने बात बोली, कौन सी बात बोली कि इस वक्त शायद से दो रीबैलेंसिंग भी हो सकते हैं। दो रीबैलेंसिंग मतलब एच डी एफ सी तो एग्जिट करने वाला है, ये तो बच्चे बच्चे को पता है। एंड दूसरा स्टॉक की अगर मैं बात करूं दोस्तों जो कि वीक होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, माइट भी वो भी एग्जिट यहाँ पे हो सकता है। तो वो कौन सा स्टॉक रहेगा जो कि Nifty 50 में अभी देखने को मिल रहा है और बाहर हो सकता है? तो दोस्तों उसका नाम है BPCL। यस, बहुत ही रिक्वायर्ड है BPCL, जितना जल्द से जल्द हो सके। ये जितने भी सरकारी कंपनीज है ना निकल जाने चाहिए, लिटरली इंडेक्स की बैंड बजी पड़ी हुई है इनके वजह से। BPCL, ONGC, ये बहुत ही मतलब अगर लिस्ट निकाले जाए तो ऐसे बहुत सारे कंपनीज आपको मिल जाएंगे, बहुत ही इनके वजह से स्लो डाउन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो माइट भी यहाँ पे हम लोग को Nifty 50 के रीबैलेंसिंग में अगर डबल चेंजेस यहाँ पे हो जाते हैं तो एच डी एफ सी तो जाएगा, बट उसी के साथ साथ BPCL के भी निकलने के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। तो डेफिनेटली दो स्टॉक्स हम लोग अगर निकलते हैं तो दो ऐड हो जाएंगे, तो इन चार में से ही कोई ना कोई दो यहाँ पे ऐड होते हुए देखने को मिल सकते हैं। देन दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि Nifty 50 इंडेक्स की तो बात हम लोगों ने कर ली, उसी के साथ साथ Nifty नेक्स्ट 50 में भी चेंजेस हो जाते हैं। एंड Nifty नेक्स्ट 50 की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, इसमें जो स्टॉक्स आते हैं यूजुअली वही हम लोग को Nifty 50 में एंटर करते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो Nifty नेक्स्ट 50 में भी ऐड हो जाना मतलब आप Nifty 50 इंडेक्स के एक स्टेप करीब पहुंच जाना, ऐसा ही यहाँ पे बोल सकते हो। तो Nifty नेक्स्ट 50 में कौन से स्टॉक ऐड हो सकते हैं उसकी मैं बात करना चाहूँगा। तो आप देख सकते हो उसमें अदानी पावर हो सकता है, वरुण बेवरेजेस हो सकता है, एबीबी हो सकता है, पेज इंडस्ट्री हो सकता है, जो कि आप देख सकते हैं। देखिए may be enter Nifty next fifty, ये फिलहाल तो यहाँ पे बोला जा रहा है। उसी के साथ साथ अदानी विलमार भी हो सकता है, ट्रेंड भी हो सकता है, टीवीएस मोटर के भी नाम फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग में थोड़ा सा और आगे लेकर चले जाऊँ तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही होगा, तीन दमदार स्टॉक देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो अदानी ग्रीन है, एवेन्यू सुपरमार्ट है एंड अदानी ट्रांसमिशन है। सो ये भी कभी ना कभी Nifty 50 के पार्ट बन जाएंगे, फिलहाल नहीं बनेंगे क्योंकि आपको पता है ये एफ एन ओ सेगमेंट में ऐड नहीं है। सो, जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी वो भी मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी कि कौन सी कंपनी Nifty 50 में ऐड हो सकती है। पॉसिबिलिटी का खेले अगेन कहना चाहूँगा, इसके लिए और भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर मार्केट ज़बरदस्त वॉलेटाइल हो जाता है, समीकरण कभी भी चेंज हो सकता है। नेक्स्ट एंड आखिरी न्यूज़ की बात करेंगे दोस्तों, LIC. LIC ने अपने पोर्टफोलियो में बदलाव किया है। कौन से स्टॉक उन्होंने ऐड किए हैं एंड कौन से स्टॉक उन्होंने निकाल निकाले, मतलब कुछ अपना प्रॉफिट बुकिंग किया है, वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। पहले LIC ने कौन से शेयर्स को खरीदा है, तो चलिए फटाफट लिस्ट दिखाना चाहूँगा। तो HDFC को उन्होंने खरीदा है, then Mahindra and Mahindra financial services को खरीदा है, टेक महिंद्रा में LIC ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, वेल्सपन की अगर हम लोग बात करें इसमें उन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई है, डीवीज लैब एक बहुत ही दमदार कंपनी सस्ते दाम में यहाँ पे मिल रहा है, तीस परसेंट डाउन है, इसमें यहाँ पे उन्होंने शेयर्स खरीदे हैं। वोल्टास टाटा ग्रुप की कंपनी में शेयर खरीदे हैं, टाटा मोटर में एडिशन किया है एंड कैप्री ग्लोबल कैपिटल की अगर हम लोग बात करें तो इसमें भी LIC ने अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे मतलब बढ़ाई है। अभी इसके बाद कि कौन से ऐसे शेयर्स है जहाँ पे उन्होंने अपनी बिकवाली की है, देखिए पूरा बिकवाली नहीं की है, कुछ हिस्सा उन्होंने कट ऑफ किया है, तो वो कौन से शेयर है? तो LIC ने यहाँ पे सीमेंस लिमिटेड की बात करें, वहाँ से उन्होंने कुछ अपना हिस्सा कट किया है। HEG की बात करें यहाँ पे तो इसमें से भी उन्होंने हिस्सा कट किया है। बजाज ऑटो में हिस्सा कट किया है एंड यहाँ पे टाटा केमिकल में भी उन्होंने हिस्सा कट किया है। ये LIC के पोर्टफोलियो का लेटेस्ट अपडेट्स हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो, जाते जाते बस इतना ही कहना चाहूँगा कि LIC ने अगर कोई शेयर यहाँ पे ऐड किया अपने पोर्टफोलियो में तो आप भी ब्लाइंडली जाके ऐड मत करना, या फिर अगर उन्होंने कोई शेयर यहाँ पे निकाला है, हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग की है, तो आप भी जाके उस शेयर को डायरेक्टली निकालना मत। यहाँ पे जो बड़े इन्वेस्टर दिखे LIC को कोई फर्क नहीं पड़ता, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा पैसा है, उनके पोर्टफोलियो की साइज जाकर देख लेना, आप समझ जाओगे। सो, आप सिर्फ स्टडी करने के लिए ज़रूर इन चीज़ों को आप लोगों को अपडेट रहना चाहिए, इसलिए सारे पॉइंट्स मैं आपके सामने यहाँ पे रखने की कोशिश यहाँ पे करता हूँ। सो, आशा करता हूँ ये तीन न्यूज़ आप लोगों को पसंद आए होंगे, अपडेट्स पसंद आए होंगे, तो चाहो तो आप इनको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड अगर आपने डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन यहाँ पे नहीं किया है तो लिंक नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए। पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम एंड कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है मुझे प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप Stock Market को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।